Hello friends, welcome to my channel Best4U. तो दोस्तों, ये वीडियो poetry एडिटिंग से रिलेटेड है। अगर आप अपनी वॉइस में poetry म्यूज़िक के साथ एडिट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप अपना YouTube का चैनल बनाकर या फिर इंस्टा की रील्स पर बनाकर वीडियो को अपलोड करें अपनी खुद की poetry को, और इसमें वॉइस इफेक्ट भी दिया गया है, तो दोस्तों मैं आपको बहुत ही कमाल की ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ और इसे कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर सर्च करें बैंड लैब। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इस ऐप का इंटरफेस है। तो सबसे पहले अपना background music यहाँ पर ऐड करने के लिए आप इंपोर्ट फाइल पर क्लिक करें और यहाँ पर आप अपना background music ऐड करें। तो दोस्तों background music की लिंक मैंने दे दी है, अगर आप चाहें अपनी मर्ज़ी का background music भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया फर्स्ट ट्रैक, मतलब ये background music है। अब सेकंड ट्रैक के लिए आपको इसमें अपनी वॉइस को ऐड करना है, मतलब आपको यहाँ से रिकॉर्ड करना है। तो सबसे पहले प्लस पर क्लिक करें और यहाँ पर जो टॉप में दिख रहा है वॉइस। तो दोस्तों इस ऐप में वैसे भी बहुत कमाल के फीचर्स हैं, तो हम अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं। तो दोस्तों अपनी poetry रिकॉर्ड करने से पहले आप यहाँ पर एक fx सेलेक्ट कर लें जो कि आपकी वॉइस को पॉलिशिंग करेगा और स्टूडियो की तरह काम करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट्स दिए गए हैं। तो ये dub, verb, reverb, large, studio reverb और बहुत सारे इफेक्ट्स दिए गए हैं जो आपकी वॉइस स्टूडियो की तरह रिकॉर्ड करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट्स दिए गए हैं। मैं यहाँ पर पोस्ट टोन सेलेक्ट करता हूँ, ये काफ़ी अच्छा इफेक्ट्स है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रैक टू में यहाँ पर पोस्ट टोन fx ऐड हो चुका है। तो अब हम अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं। रेड बटन दबाएं और अपनी वॉइस को, poetry को रिकॉर्ड करें। तो दोस्तों अगर आपके आसपास बहुत नॉइस हो रहा होगा वो भी कैंसिल हो जाएगा। तो अब हम अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं। ओके। इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं, इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं। सोचते हैं हम भी कर लें इश्क, पर सुना है इश्क में खर्चे बहुत हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, अपनी poetry को। तो अब हम यहाँ पर आपको कुछ एडिटिंग बताते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर टॉप में जो दिख रहा है क्रॉस, जो राइट साइड में है क्रॉस, यहाँ पर क्लिक करें और आपको अपने फर्स्ट ट्रैक का जो background music है उसे कम करने के लिए आपको जो लास्ट में दिख रहा है ट्रैक सेटिंग, यहाँ पर आप जाएं और यहाँ पर आप अपने इम्पोर्ट ट्रैक का वॉल्यूम थोड़ा सा लो कर दें और अपने ट्रैक टू का मतलब अपनी वॉइस का वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा दें, जिससे आपकी वॉइस क्लियर आएगी और background music के साथ आपकी वॉइस मैच हो जाएगी। तो दोस्तों, इसके बाद आप अपने वॉइस पर नॉइस कैंसिल भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप टच करते हैं तो थ्री डॉट ऑप्शन आएगा, तो आप अपनी वॉइस का जो आसपास का जो आपका नॉइस होगा वो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर आप डी नॉइस पे क्लिक करते हैं तो आपका बैकग्राउंड नॉइस कैंसिल हो जाएगा।
इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं। इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं। सोचते हैं हम भी कर लें इश्क, सोचते हैं हम भी कर लें इश्क, पर सुना है इश्क में खर्चे बहुत हैं।
तो दोस्तों, इस तरह से आप अपनी पोइट्री को background music के साथ रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके बाद आप जो टॉप में दिख रहा है आप एरो, यहाँ पर आप अपनी पोइट्री को सेव करें। आप टाइटल नेम और डिस्क्रिप्शन में जो चाहें आप लिख सकते हैं पहचान के लिए। मैं लिखता हूँ इश्क शायरी और डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद आप यहाँ पे सेव कर दें तो आपके ये ऑफलाइन आपकी फ़ाइल मैनेजर में सेव हो जाएगी। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट में व्यू का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के बाद ही आपके फाइल मैनेजर में ये सेव होती है। तो दोस्तों, यहाँ पर अब जैसे बीच में डाउनलोड आइकन पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड एज ऑडियो, ऑडियो पे टच करें। तो इसके बाद यहाँ पर आप डायरेक्ट किसी को शेयर भी कर सकते हैं या फिर आप अपने फाइल मैनेजर में जाके आप चेक कर सकते हैं आपकी शायरी यहाँ पर सेव हो गई होगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपकी शायरी इश्क शायरी यहाँ पर सेव हो चुकी है। तो मैं प्ले करके सुनाता हूँ आपको।
इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं। इश्क के ख्याल बहुत हैं, इश्क के चर्चे बहुत हैं। सोचते हैं हम भी कर लें इश्क, सोचते हैं हम भी कर लें इश्क, पर सुना है इश्क में खर्चे बहुत हैं।
तो दोस्तों, इसके बाद आपको अपनी वीडियो या फिर फ़ोटो पर अपनी poetry के जो आपने poetry रिकॉर्ड की है उसके साथ आपको टेक्स्ट भी करना है उसे ऐड करके। तो दोस्तों, आप ऐड कर सकते हैं अपनी वीडियो में poetry को और उसमें टेक्स्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप अपनी YouTube या इंस्टा रील्स पर अपलोड कर सकते हैं अपने चैनल पर। तो दोस्तों, मैंने प्रीवियस वीडियो पहले से बना रखी है, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया कि आप कैसे वीडियो या Photo पर टेक्स्ट करें। तो इसके लिए काइन मास्टर ऐप भी अवेलेबल है, आप उससे भी टेक्स्ट कर सकते हैं या फिर आपको जो ऐप इजी लगे आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसी और कमाल की वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और आपको जो पूछना है आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। So thank you so much, keep watching, keep learning.